नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। आज हम पढ़ेंगे niti kavya के विषय में कि niti kavya kya hai और किन किन प्रमुख कवियों ने niti kavya लिखा है। वास्तव में जो हमारा जीवन होता है, वास्तव में यह अनुभवों का एक संकलन होता है। अब ये अनुभव या तो हमारे निजी होते हैं, वैयक्तिक होते हैं, हम खुद अनुभव करके सीखते हैं, या फिर हमारे समाज की जो महान विभूतियां हैं, जो बड़े-बड़े साहित्यकार हुए हैं, कवि हुए हैं, उनके अनुभवों से हम सीखते हैं। तो जब कोई कवि अथवा रचनाकार अपने अनुभवों को विभिन्न छंदों के माध्यम से, कविता के माध्यम से अभिव्यक्ति प्रदान कर देता है, संप्रेषित कर देता है, तो उसे हम कहते हैं niti kavya. niti kavya का मुख्य उद्देश्य होता है समाज को शिक्षा देना, उपदेश देना, है ना, उन्हें कुछ सिखाना, उनमें नैतिक जीवन मूल्यों का मूल्यों का सृजन करना, यह niti kavya का मुख्य उद्देश्य होता है। तो niti kavya क्या है? हमारे जीवन व्यवहार को सुगम बनाने का आधार है। दिन प्रतिदिन के कामों में हम लोगों से जो व्यवहार करते हैं या ज़िंदगी में कुछ काम करते हैं, उसका बहुत ही आसान बना देते हैं niti kavya, क्योंकि इनकी शिक्षा के माध्यम से हम अपने जीवन को आसान बना लेते हैं। niti kavya सृजित करने में व्यवहारिक अनुभवों का महत्वपूर्ण स्थान होता है। व्यक्ति इन अनुभवों को स्वयं के क्रियाकलापों से तथा दूसरों के द्वारा अर्जित एवं कहे गए मंतव्यों से ही अर्जित करता है। मतलब हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा महत्व किसका होता है? अनुभव का होता है। अनुभव हम दो प्रकार से प्राप्त करते हैं, एक स्वयं कर्म करके, स्वयं कार्य करके, और दूसरा क्या होता है? दूसरों के माध्यम से, दूसरों के द्वारा जो अर्जित अनुभव है उसको हम प्राप्त कर लेते हैं, उसको प्राप्त करते हैं niti kavya के माध्यम से। स्वयं द्वारा अर्जित अनुभवों से यद्यपि व्यक्ति आत्मनिर्भर और संघर्षशील बनता है। यदि आप खुद कुछ कर कर सीखते हैं तब आप सेल्फ डिपेंडेंट बनते हैं, आत्मनिर्भर बनते हैं, संघर्षशील बनते हैं। लेकिन क्या यह मुमकिन है कि सभी चीज़ों को हम स्वयं अनुभव करें या फिर दूसरों के अनुभवों से भी हम लाभ उठाएं? तथापि दूसरों के अनुभव उसे सहजतापूर्वक जीवन को समझने में सहायक होते हैं। मतलब सभी चीज़ों को हम स्वयं अनुभव करके नहीं सीख सकते, तो कुछ दूसरों के अनुभवों से भी सीखते हैं, और दूसरों के अनुभव से जब हम सीखते हैं तब हमारा जीवन क्या होता है? सहज और सरल हो जाता है। यह अनुभव यदि काव्य के रूप में होते हैं तो वे मुहावरों जैसे हो उठते हैं। अधिकांश नीति कथन परक उक्तियों में जो सुग्राह्यता और सरसता है वह उन्हें मुहावरों की कोटि में ले जाने वाली है। मतलब दिन प्रतिदिन के कार्यों में या फिर बातों में आपने देखा होगा कि लोग तुलसीदास, कबीरदास या फिर अन्य पुराने कवियों को उद्धृत करते हैं। ये नीतिपरक कथन होते हैं और प्रायः मुहावरों के रूप में समाज के लोगों के द्वारा प्रयोग में लाए जाते हैं। मतलब जिन्होंने रामचरितमानस पढ़ा है, बात बात पर वो रामचरितमानस के कुछ दोहा या चौपाई हमको सुना देते हैं उदाहरण के रूप में। ठीक उसी प्रकार कबीरदास के जो फॉलोअर हैं या कबीरदास जी को जो पढ़ने वाले हैं, बात बात पर उनके कथन हमको सुना देते हैं। वैसे ही कोई गज़लों के शौकीन होते हैं, जैसे बशीर बद्र साहब का एक शेर है, उर्दू में है, फारसी में, परखना मत परखने में कोई अपना नहीं रहता, परखना मत परखने में कोई अपना नहीं रहता, किसी भी आईने में देर तक चेहरा नहीं रहता। बड़े लोगों से मिलने में हमेशा फासला रखना, बड़े लोगों से मिलने में हमेशा फासला रखना, जहाँ दरिया समंदर से मिला दरिया नहीं रहता। अब एक सामान्य सी बात है, लेकिन इसमें बहुत ही गहरा संदेश छिपा हुआ है। इसी तरह ये जो नीति काव्य हैं, इसमें बहुत ही गहरे संदेश छुपे रहते हैं। जैसा रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन, है ना, पानी बन बिना ना उबरे मोती मानुष चुन। तो इस तरह छोटे छोटे दोहे होते हैं, लेकिन बहुत ही गहरे भाव दिखाते हैं। हजारों वर्षों से नीति परक उक्तियाँ मनुष्य को जीवन के अंधेरों में प्रकाश की किरण बनकर उसे मार्ग दिखाती रही हैं, जीवन जीने का तरीका सिखाती रही हैं। इस स्तर पर नीति काव्य शिक्षा के उद्देश्य को पूर्ण करने वाला बन जाता है। तो नीति काव्य का जो मुख्य उद्देश्य है, शिक्षा प्रदान करना है, चाहे वो नैतिक शिक्षा हो, चाहे ज्ञान के रूप में शिक्षा प्रदान करना हो। और ज्ञान का उद्देश्य क्या होता है? हमको अज्ञानता के अंधेरे से प्रकाश की ओर लेकर जाना, ज्ञान की ओर लेकर जाना। शिक्षा का उद्देश्य क्या है? अज्ञानता के अंधेरे से हमको ज्ञान के प्रकाश की ओर लेकर जाना, और नीति काव्य का यह उद्देश्य होता है। तो नीति काव्य का लक्ष्य क्या होता है? नीति काव्य जीवन सुधार का लक्ष्य लेकर चलता है, मतलब जीवन में कुछ सुधार लाना, जीवन में नैतिक मूल्यों का विकास करना। नीति काव्य का विचार पक्ष प्रबल होता है, मतलब इसमें बहुत ही गहरा संदेश छुपा होता है, बहुत ही गहन विचार इसमें शामिल रहता है। एक तरह से नीति काव्य सद्विचारों का कोश है। कोश मतलब संकलन है। तो नीति काव्य क्या है? सद्विचार, मतलब अच्छे विचारों का कोश है, संकलन है, खजाना है। युगानुरूप आचरण की शिक्षा भी नीति काव्य प्रदान करता है, मतलब युग के अनुरूप शिक्षा। जैसे भारत परतंत्र था तो उस समय जो नीति काव्य लिखा गया होगा आज़ादी से संबंधित रहा होगा। वैसे आज हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा नैतिक मूल्यों की कमी है वर्तमान समय में। तो वर्तमान समय में कबीरदास जी की जो शिक्षाएं हैं, तुलसीदास जी की जो शिक्षाएं हैं, आज भी हमारे लिए प्रासंगिक हैं। तो युग के अनुरूप हमको कैसे आचरण करना है? नीति काव्य का एक उद्देश्य उच्च सामाजिक मूल्यों की स्थापना करना भी है, मतलब सोशल वैल्यूज डेवलप करना, सामाजिक मूल्य की स्थापना करना, सामाजिक मूल्य विकसित करना, है ना। परोपकार है, दया है, सदाशयता है, सत्य है, अहिंसा है, इन जीवन मूल्यों की स्थापना करना भी है। इस तरह से नीति काव्य व्यक्ति और समाज के उन्नत अनुभवों को संप्रेषित करने वाला काव्य है। तो नीति काव्य किसको संप्रेषित करता है? नीति काव्य क्या कम्युनिकेट करता है? क्या व्यक्ति के निजी अनुभव हो अथवा समाज के लोगों के द्वारा जो अनुभूत सत्य है, जो उन्होंने अनुभव किया है, वो हम तक कैसे संप्रेषित होकर आता है?
नीति काव्यों के माध्यम से हम तक संप्रेषित होता है। और इसको संप्रेषित करने का कार्य कौन करता है? जो बड़े बड़े जो महान कवि हुए हैं, रहीम, तुलसी, कबीर, सूर इत्यादि, वृंद कवि, गिरधर कवि राय, ऐसे जो महान कवि हुए हैं, इनके कथन आज भी हमारे लिए प्रासंगिक हैं, क्योंकि इनका उद्देश्य क्या था? समाज के लोगों में नैतिक मूल्य विकसित करना इनका उद्देश्य था। तो यह हमारे लिए आज भी प्रासंगिक है और सदैव प्रासंगिक रहेंगे। अब हिंदी साहित्य में भी नीति काव्य की बहुत लंबी परंपरा रही है। बहुत सारे कवियों ने नीति काव्य लिखे हैं। प्रायः प्रत्येक कवि ने अपने अनुभवों को इस तरह से नीति कथनों में संजोया है, भले ही ऐसी उक्तियां अधिक ना हो। मतलब प्रत्येक महान कवि ने, भारत के प्रत्येक महान कवि ने, खासकर भक्ति काल के जो कवि हुए हैं, उन्होंने नीतिपरक कथन अपने दोहों में, अपने दोहा चौपाई या फिर कुंडलियों में उन्होंने इसका उल्लेख किया है। इसके द्वारा हमको संदेश देने का प्रयास किया है, भले ही उनका छंद कोई भी हो। किंतु यह निश्चित है कि सभी युगों का काव्य अपने नीति कथनों के कारण पाठक के जीवन संघर्षों को कम करने में सक्षम रहा है। मतलब हमारे जीवन में जो निराशा के क्षण आते हैं, अवसाद के क्षण आते हैं, या फिर जब हम जीवन में संघर्षों का सामना करते हैं, तब इन पंक्तियों को पढ़कर हमको क्या होता है, एक आनंद, उल्लास, उमंग और आशा की अनुभूति होती है, आशा का संचार होता है हमारे जीवन में। तो तुलसीदास, कबीरदास, सूरदास, मलिक मोहम्मद जायसी आदि भक्तिकालीन कवियों ने नीति कथनों को महत्व प्रदान किया है। इन्होंने अपने काव्य में बहुत से नीतिपरक कथन कहे हैं। इस युग में रहीम और गिरधर कवि, गिरधर जैसे कवि भी सक्रिय रहे हैं, जिनकी कविता में नीति का स्थान केंद्रीय है। जैसे रहीम कवि हैं, अब्दुल रहीम खान खाना, या फिर गिरधर कवि राय हैं, इनकी कविताओं में भी क्या है, नीति का बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान है, केंद्रीय स्थान है। गिरधर कवि राय ने तो अपनी कुंडलियों में, इन्होंने कुंडलियां छंद में लिखा हुआ है, गिरधर कवि राय ने अपनी कुंडलियों में तो जैसे नीति को ही महत्व प्रदान किया है। अपने कुंडलियों में गिरधर कवि राय ने नीति को बहुत ज़्यादा महत्व दिया है। उनकी कुंडलियां तो नीति के अमृत घट हैं। अमृत घट है मतलब अमृत के घड़ा के समान है, मतलब प्रत्येक कुंड कुंडलियां अमृत के घड़े के समान है। जीवन के अनेक अनुभवों को उन्होंने कुंडलियों में सजोया है, संजोया है। अपनी कुंडलियों में उन्होंने अतीत की असफलताओं से बार बार दुखी न होने के लिए कहा है। मतलब जरूरी नहीं है कि हम जिंदगी के हर क्षेत्र में सफल होंगे, या फिर जो भी काम हम हाथ में ले रहे हैं उसमें हम सफल हो यह जरूरी नहीं है, लेकिन हमको एक तजुर्बा, एक अनुभव जरूर हो जाता है। मतलब जब भी हम कोई काम करते हैं, भले ही उसमें असफल हो जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी हमको कुछ न कुछ अनुभव जरूर हासिल हो हासिल हो जाता है, इसलिए हमको दुखी होने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा गिरधर कविराय का कहना है। गिरधर कविराय के अनुसार कर्म चेतना के सूत्र वर्तमान को महत्वपूर्ण बनाने में छिपे हैं। मतलब हमको भूतकाल को लेकर बार बार चिंतित होने की या दुखी होने की जरूरत नहीं है, और न ही भविष्य को लेकर बहुत ही ज़्यादा चिंता करने या आशान्वित रहने की आवश्यकता है, बल्कि हमारे हाथ में क्या है, वर्तमान हमारे लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है जो हमारे पास है। इसलिए वर्तमान को ध्यान में रखकर ही हमको कर्म करना चाहिए। यदि आज हमारे कर्म अच्छे होंगे तो हमारा भविष्य भी अच्छा होगा।
अपने द्वारा किए गए कामों का ढिंढोरा नहीं पीटना चाहिए। यदि असफलता हाथ लगती है तो संसार हंसी करने लगता है। गिरधर कविराय क्या कहते हैं, यदि आप कोई काम कर रहे हैं तो चुपचाप करते रहिए, दुनिया को मत बताइए कि मैं इस परीक्षा की तैयारी कर रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ, मैं ऐसा काम कर रहा हूँ, क्योंकि यदि आप असफल हो जाते हैं तो पूरी दुनिया हंसी उड़ाने लगेगी आपका। कि जैसे आप कोई परीक्षा में असफल हो जाते हैं तो बार बार आपको लोग पूछेंगे कि ये परीक्षा दिए थे उसका रिजल्ट क्या हुआ, जबकि एक बार वो ऑलरेडी पूछ चुके हैं। मतलब यदि आप असफल हो जाते हैं तो बार बार आप लोगों के उपहास का केंद्र बन जाते हैं, इसलिए बताइए ही मत। प्रत्येक कार्य करने के पहले पूर्व विचार कर लेना जरूरी है। ये सब गिरधर कविराय जी के कथन है। जो बिना विचारे और बिना पूर्व योजना बनाए कार्य करते हैं वे अक्सर अपने कार्य में विफल हो जाते हैं और परेशान हो जाते हैं। मतलब कोई भी काम हाथ में लेने के पहले उसके बारे में भली भांति विचार कर लेना चाहिए और उसके बाद ही अपने कार्य को योजना बनाकर योजनाबद्ध ढंग से करना चाहिए। संपत्ति के बढ़ने पर अभिमान नहीं करना चाहिए। यदि आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा आ जाता है तब घमंड भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह सब दुनिया में कोई भी चीज़ स्थिर नहीं है और प्रत्येक चीज़ परिवर्तनशील है, समय भी बदल जाता है। अपने भीतर गुणों को विकसित करके समाज में सम्मान पाया जा सकता है। मतलब यदि आप में गुण है तो हमेशा आपको समाज में सम्मान मिलेगा। तो गिरधर कविराय के ऐसे इन्होंने अपनी कुंडलियों में ये सारी बातें कही हैं। कुछ आगे आपको एग्जाम्पल भी बताऊंगा। तो आधुनिक युग में भारतेंदु हरिश्चंद्र बहुआयामी रचनाकार है। मतलब भारतेंदु हरिश्चंद्र का जीवन काल बहुत ही कम रहा है, लगभग 35 वर्ष तक, 1850 से 1885 ईस्वी तक इनका जीवन काल रहा है, बहुत कम समय, लगभग 35-36 वर्ष। लेकिन इतने कम समय में इन्होंने हिंदी साहित्य को इतना कुछ दे दिया है कि हिंदी साहित्य का एक कालखंड भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाम से भारतेंदु काल कहा जाता है, भारतेंदु युग। तो इन्होंने मतलब मल्टी टैलेंटेड पर्सनैलिटी थे अपने समय के। इन्होंने नाटक भी लिखा, काव्य भी लिखा, निबंध भी लिखा आदि सभी विधाओं में इन्होंने रचना की। वे समाजोन्मुखी चिंतक एवं कवि हैं। समाजोन्मुखी मतलब समाज के प्रति उनका बहुत ही गहरा लगाव है और समाज को ध्यान में रखकर उन्होंने अपनी सभी रचनाओं की रचना की है। इसलिए उनकी कविताओं में नीति कथन यत्र तत्र सर्वत्र उपलब्ध है। उनकी कविताओं में भी सब जगह हमको नीति कथन देखने को मिल जाते हैं। उन्होंने अपने दोहों में स्पष्ट किया है कि केवल पद पाने से प्रतिष्ठा नहीं मिलती है। मतलब आपको कोई पद मिल जाता है तब ये मत सोचिए कि आपको प्रतिष्ठा मिलेगी। हो सकता है पद के कारण मजबूरी में आपको लोग दुआ सलाम करेंगे, नमस्कार करेंगे, लेकिन वास्तव में ये आपके गुणों का सम्मान नहीं है। जैसे ही आपका पद समाप्त होता है आपका वो भी समाप्त हो जाता है। मतलब स्वार्थवश लोग आपका सम्मान करेंगे। भारतेंदु हरिश्चंद्र के अनुसार परोपकार करने पर ही सम्मान मिलता है। भारतेंदु हरिश्चंद्र क्या कहते हैं, परोपकार करेंगे तो आपको हमेशा सम्मान मिलेगा। तो ये सभी इन्होंने अपने किसमें कहा है, niti kavya में कहा है। एकता का ही महत्व है, कठिन से कठिन काम एकता से भी संभव हो जाते हैं। मतलब एकता का बहुत ज़्यादा महत्व है। इसीलिए अंग्रेज लोग क्या है, फूट डालो और राज करो की नीति करते थे। हिंदू और मुसलमानों और विभिन्न लोगों के बीच में फूट डाल दिया था उन्होंने, ताकि ये एक ना हो सकें और कोई संगठित कोई शक्ति ना बना पाए।
तो भारत के विकास के लिए भारतवासियों को वैरभाव छोड़ना होगा। तो उस समय धर्म, जाति, संप्रदाय आदि में हमारा देश बटा हुआ था भारतेंदु हरिश्चंद्र के समय में, आज भी वैसे ही है। तो भारत के विकास के लिए हमको क्या है, आपस में जो वैमनस्य है, वैरभाव है, इसको छोड़ना होगा। अपनी भाषा और अपना धर्म ही सुख देने वाले हैं। तो इन्होंने कहा भी है निज भाषा उन्नति है सब भाषा को मूल, है ना। तो जहाँ योग्यता और अयोग्यता को समझने का विवेक ना हो वहाँ सुख और समृद्धि नहीं रह पाते। नीति काव्य के इन सभी अंशों में अंशों में सहज उक्तियों का वैभव फैला हुआ है। तो इस प्रकार आप देखेंगे कि इनके जो नीति कथन है, नीति वाक्य है, नीति काव्य हैं, आज भी हमारे लिए प्रासंगिक है और उसमें भी बहुत ही बेहतरीन उक्तियों का वैभव हम देख सकते हैं। हिंदी साहित्य में दोहों और कहावतों के लेखन की पुरानी परंपरा रही है। मतलब दोहों के माध्यम से प्रायः नीति काव्य लिखा गया है और कहावतें कही गई है जिनको बात बात पर लोग आज भी उद्धृत करते हैं। नीति, शिक्षा, नीति मतलब यहाँ पर मोरल वैल्यूज से है, ज्ञान और उपदेश से है। नीति, शिक्षा, उपदेश, उक्ति चमत्कार, उक्ति चमत्कार मतलब विचित्र टाइप की बातें कह देना आदि के लिए दोहा एक सशक्त माध्यम रहा है। दोहा छंद जो है बहुत ही सशक्त माध्यम ये रहा है। और कहावतें विद्वान मनुष्यों और साहित्यकारों के अनुभवजन्य कथनों वाक्यों का रस तत्व होती है। तो आज जो जिनको हम कहावत कहते हैं या फिर जो niti kavya कहते हैं या नीति के दोहे कहते हैं, उनमें क्या होता है, हमारे पुराने जो विद्वान मनीषी हुए हैं तो उनके जो अनुभव हैं उनका सार संक्षेप होता है, सार तत्व होता है। यहाँ हम कुछ प्रमुख कवियों के नीति के दोहों का अध्ययन करेंगे जिन्होंने समाज को एक नई दिशा प्रदान की है। तो अब मैं आपको कुछ उदाहरण बताऊंगा दोहों के रूप में जो नीति काव्य के उदाहरण हैं, जिसके माध्यम से समाज को एक नई दिशा मिली है और आज भी हम समय समय पर उन्हें उद्धृत करते हैं और बहुत ही श्रद्धा के साथ उन कवियों को और उनकी उक्तियों को स्मरण करते हैं और उन्हें उद्धृत भी करते हैं अपने दैनिक जीवन में। तो चलिए देखते हैं कबीरदास जी क्या कहते हैं। कबीरदास जी को तो पूरा जीवन ही नीति के दोहे हैं, इनके जो भी इन्होंने लिखा हुआ है, इनके जो भी दोहे हैं। कबीरदास जी क्या कहते क्या कहते हैं, मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा इसको, सिर्फ आपको उदाहरण बता दूंगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। कबीरदास जी कहते हैं, यह ऐसा संसार है जैसा सेमल फूल, दिन दस के व्यवहार को झूठी रंगीना भूल। इसी प्रकार दूसरा उन्होंने कहा है, ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं, कुछ उदाहरण मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ। करता था सो क्यों किया, अब करी क्यों पछताए, बोया पेड़ बबूल का अम्ब कहाँ से खाए। अम्ब मतलब आम। निंदक नीरे राखिए, आंगन कुटी छबाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाए। अति का भला न बरसना, अति की भली न धूप, अति का भला न बोलना, अति की भली न चुप। मतलब हर चीज की अति बेकार है। रहीम दास जी क्या कहते हैं, या रहीम अब्दुल रहीम कारखाना क्या कहते हैं, तरवर फल नहीं खात है, सरवर पियहि न पान, कही रहीम पर काज हित, संपत्ति संचय सुजान। दूसरा रहीम क्या कहते हैं? एक साधय सब सधय, सब साधे सब जाए, रहीमन मूलहि सींचिबो फूले फले अघाए। तीसरा उन्होंने कहा है, बड़े बड़ाई ना करें, बड़े न बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहें, लाख टका मेरो मोल। मतलब बड़े लोगों को खुद अपनी बड़ाई नहीं करते हैं, जैसे कि हीरा खुद नहीं बोलता कि मेरी इतनी कीमत है। तो ये सारी बातें हैं। तुलसीदास जी तो फिर उनका पूरा रामचरितमानस ही नीति काव्य है आप कह सकते हैं, जिसमें मर्यादा पुरुषोत्तम राम के जीवन के माध्यम से उन्होंने, और उसमें जितने भी कैरेक्टर हैं, जितने भी चरित्र हैं, भरत का चरित्र है, लक्ष्मण का चरित्र है, तो सभी यहाँ पर एक से बढ़कर एक आपको उदाहरण मिल जाएंगे। तुलसी काया खेत है, मनसा भयो किसान, पाप पुण्य दो बीज हैं, बुए सो लुने निदान। तो बाद तुलसीदास जी क्या कहते हैं? मिथ्या माहुर सज्ज नहीं, खलहि गरल समसाच, तुलसी छुअत पराई ज्यों, पारद पावक आँच। तो ये सारे उदाहरण आप कोट कर सकते हैं। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व किन्ह करतार, संत हंस गुण गहा ही पय, परिहरि बारी विकार। उसके बाद वृंद क्या कहते हैं? विद्या धन उद्यम बिना कहा जु पावै कौन, बिना डुलाए ना मिले ज्यों पंखा को पौन। तो ये आपके लिए जरूरी है कि जो विद्या रूपी जो धन है ये बिना प्रयास के, बिना उद्यम या परिश्रम के प्राप्त नहीं होता है ना। जैसे कि पंखा है, उसको भी यदि हिलाए बिना आपको हवा नहीं मिलती है, जब तक पंखा में कोई मूवमेंट नहीं होगा या नहीं हिलाएंगे तब तक हवा प्राप्त नहीं होती है। वैसे ही है, तो आपको महत्व करना, आपको क्या करना है, परिश्रम करना है। करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जाते तिल पर परत निशान। पहले कुआं में क्या है, कुआं से जब पानी निकालने के लिए हम प्रयोग करते थे रस्सी और बाल्टी का, तो बार बार जब आप रस्सी घिसता था इस पर पत्थर पे, तो उस पर निशान पड़ जाता था। तो इसी तरह बार बार आप चीज़ चीज़ों को दोहराते हैं, बार बार अभ्यास करते हैं, तो मूर्ख व्यक्ति भी क्या एक दिन विद्वान बन जाता है। इसलिए आपको अधिक से अधिक पढ़ने की ज़रूरत है, ठीक है ना। तो बार बार यदि अभ्यास करते हैं तो स्वाभाविक रूप से आप उसमें एक्सपर्ट हो जाते हैं, विशेषज्ञ हो जाते हैं। सज्जन तजत न सज्जनता किन्हे दोष अपार, जो चंदन छेदय तऊ सुरभित सुरभित करे कुठार। मतलब सज्जन व्यक्ति किसी भी स्थिति में अपनी सज्जनता नहीं छोड़ता, चाहे जो दुर्जन व्यक्ति है कितनी भी दुष्टता पर उतर आए, लेकिन सज्जन व्यक्ति हमेशा सज्जन बने रहता है। जैसे कि जो चंदन का पेड़ है उस पर यदि बार बार आप प्रहार भी करते हैं, मतलब यदि कुल्हाड़ी से भी बार बार प्रहार करते हैं तब भी वह कुल्हाड़ी को अपनी खुशबू दे ही देता है। तो इस प्रकार आपने देखा कि जो niti kavya है उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, समाज को शिक्षा देना, उन्हें उपदेश देना और समाज में जो सामाजिक मूल्य हैं, जो जीवन मूल्य हैं, उनका विकास करना।
और niti kavya के प्राय दोहे में लिखे जाते हैं, दोहा या कुंडलियाँ इत्यादि में, और भी विभिन्न प्रकार के छंदों का इसमें प्रयोग होता है। इनकी सबसे बड़ी उपयोगिता यह है कि इन्हें हम लोक जीवन में मुहावरों की तरह प्रयोग करते हैं और बात बात पर हम अपनी बातों को वजनदार ढंग से रखने के लिए हम इन्हें उद्धृत करते हैं। तो निश्चित रूप से आप लोग niti kavya को समझ गए होंगे। यदि आज का मेरा लेक्चर अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के जरूर बताएं। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।